ये जी फ्रांस आईफल टावर के पास हमारे कुछ पाकिस्तानी इंडियन जो यहाँ पे आते हैं वो ऐसे भी काम करते हैं कि एक शॉपिंग ट्रॉली लेते हैं और उसके ऊपर कुछ बेचना शुरू कर देते हैं। मेहनत करते हैं, इसमें कोई शक नहीं कि मेहनत करना अच्छी बात है, लेकिन ये इलीगल है, यहाँ आप ऐसे काम नहीं कर सकते। जगह जगह आप छाबड़ा लगाकर कुछ फ़रोख्त नहीं कर सकते। लेकिन जब ये लोग आते हैं यहाँ पर मोस्टली डंकी लगा के बेचारे आए होते हैं और फिर जिनके पास जॉब होती है वो तो ठीक है, लेकिन जिनको अभी जॉब नहीं मिली होती वो फिर जो है ना वो कुछ भी करते हैं। ये देखें, ये लोग दरिया के किनारे छोटे छोटे खेमे लगा के सो रहे हैं। ये वो लोग हैं जो होमलेस हैं, जिनके पास रहने के लिए घर नहीं है। फ्रांस दूर से देखने को तो बहुत खूबसूरत मुल्क लगता है, लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम्स भी हैं। तो चलें आज आप इस वीडियो में सब कुछ वो देखेंगे, यहाँ की खूबसूरती और यहाँ के मसाइल। और अगर आप भी फ्रांस आना चाहते हैं और यूरोप आना चाहते हैं तो कम से कम मैं आपको गाइड करता हूँ। आप मेरी जो वीडियो देखेंगे तो वो वीडियो देखकर वीज़ा अप्लाई करेंगे। एक तो आपके वीज़ा लगने के चांसेस हैं, दूसरा आपको ये भी पता चलेगा कि जो लोग यहाँ आते हैं इतना आसान नहीं है। यानी कि हर पाकिस्तान में दूसरा बंदा कहता है जी मैं यूरोप जाना है, लेकिन यहाँ भी मेहनत करनी पड़ती है। दरख्तों के साथ पत्तों की तरह यूरो नहीं मिलेंगे आपको, ठीक है ना। आज मेरी छुट्टी थी तो मैंने कहा कि चले चलते हैं जाके। ये आईफल टावर के साथ बिल्कुल रिवर सेन है और वहाँ पर क्रूज़ चलते हैं टूरिस्ट के लिए। तो उन क्रूज़ में मैंने भी जो है ना वो बुकिंग करवाई हुई थी। ये देखें लाइन में सारे जा रहे हैं और वो सामने क्रूज़ है जिसकी छत पर भी आपको लोग नज़र आ रहे हैं टूरिस्ट, ठीक है जी। अपनी अपनी कतार में सारे लोग जा रहे हैं। मोस्टली इनमें टूरिस्ट हैं, मुकामी लोग थोड़े होते हैं लेकिन ज़्यादातर टूरिस्ट होते हैं, या वो यूरोप के दूसरे कंट्री से आए होते हैं, जर्मनी, इटली, हॉलैंड वगैरह से, ठीक है ना। इवन के एशियन कंट्री जो है, जापान, कोरिया, चाइना वगैरह से बहुत लोग आते हैं। ये जनाब हम आगे अपना बैग चेकअप करवाने के बाद उस क्रूज़ के पास, और ये भी ग्राउंड फ्लोर है, क्रूज़ में हम दाखिल हो चुके हैं। लेकिन ये देखें ना, हम ये क्रूज़ के अंदर से सीढ़ियाँ जा रही हैं ऊपर। तो मैंने ऊपर बैठने, क्योंकि मैंने आपको बहुत अच्छे अच्छे व्यूज़ दिखाने हैं, साथ आपसे गुफ्तगू करनी है, आप वीडियो के साथ जुड़े रहना, वीडियो छोड़नी नहीं है। बहुत काम इतनी अच्छी वीडियोज़ मैं बनाता हूँ। ये जनाब हम छत पर आ गए, ठीक है ना। यहाँ से आपको नज़ारा दिखाएंगे आईफल टावर का भी, और उसके साथ साथ आपसे बात भी करेंगे कि फ्रांस का माहौल कैसा है। और यहाँ पर ये देखें जनाब आईफल टावर, और बादलों में बहुत ही खूबसूरत मंज़र देखने को एक खंभा है, लेकिन अठारह सौ उनानवे में ये बनाया गया था। ये लोग सारे मेरी तरह ऊपर आ रहे हैं छत पर। ये जनाब क्रूज़, और सैकड़ों की तादाद में लोग इसमें सवार हो गए हैं, यानी कम से कम तीन चार सौ बंदा इसमें सवार हो सकता है एक वक्त में। ये देखें ना टूरिस्ट मुख्तलिफ कंट्रीज़ के लोग जो यहाँ पर आए हैं। और अब ये जनाब एक टूर हो गया घंटे का, एक घंटे का दरिया में हम मुख्तलिफ जो तारीख़ी इमारतें हैं वो देखेंगे, साथ जो है ना आपको भी दिखाएंगे, ठीक है ना। अच्छा, बात कर रहा था फ्रांस की, तो फ्रांस का वीज़ा आजकल थोड़ा आसानी से मिल रहा है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि प्लेट च पा के मिलता ਪਿਆ, एफर्ट करनी पड़ेगी। और यूरोप की अगर बात की जाए तो दो मुल्क यहाँ पे बड़े हैं और मजबूत हैं, रकबे के लिहाज से भी और इकानमी के हिसाब से भी, ठीक है जी।
यहाँ पर फ्रांस और जर्मनी जो है ना वो टॉप पे हैं, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ बहुत सारे मुल्क हैं, तकरीबन सत्ताईस शेंजन कंट्रीज़ हैं। अगर आपको किसी एक मुल्क का वीज़ा भी मिल जाता है ना इन सत्ताईस में से, तो आप किसी मुल्क भी जो है ना वो जा सकते हैं। यहाँ पर फिर उसके बाद आपको वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं है। वीज़ा तकरीबन तमाम का एक ही प्रोसेस है। पाकिस्तान से अगर आपने आना है तो उसके लिए आपने ऑनलाइन कंप्यूटर में जो है ना वो फॉर्म फिल करना है। कोई ज़रूरत नहीं है लाखों एजेंटों को देने की। बेहतर यही है कि आप थोड़ी सी पहले इन्फॉर्मेशन देख लें। बहुत सारी लोगों ने यूट्यूब पे वीडियो बना रखी हैं, आप वो देखें और उसके साथ साथ आप अप्लाई करें। बैंक स्टेटमेंट बहुत ज़रूरी है, बैंक स्टेटमेंट बहुत मजबूत होनी चाहिए आपकी, और आपने सबसे पहले जो है ना वो बैंक स्टेटमेंट पे काम करना है और उसके बाद आपने ए ई जी जो है ना वो वहाँ से अपॉइंटमेंट लेनी है, क्योंकि तीन चार माह की अपॉइंटमेंट भी मिलती है आजकल, थोड़ी देर से मिल रही है। तो उसके बाद फिर आप जो है ना वो अपॉइंटमेंट लेने के बाद, स्टेटमेंट तैयार करने के बाद आप जो है ना फिर वहाँ यूरोप आने की तैयारी कर सकते हैं। लेकिन मेरे ख्याल में जो मैंने यहाँ फ्रांस आकर ऑब्जर्व किया है, मोस्टली लोग ऐसे हैं जो डंकी लगा के पाकिस्तान से आए हुए हैं। उनमें से बहुत सारे ऐसे हैं जिनको डॉक्यूमेंट्स मिल चुके हैं और उनके अच्छे कारोबार है यहाँ पे, या फिर अच्छी उनके पास जॉब्स है, अच्छा वो कमा लेते हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे हैं, यानी मेजॉरिटी ऐसे लोगों की है जिनके पास अभी कागज़ नहीं है, स्ट्रगलिंग लाइफ गुजार रहे हैं, ख्वाह वो पाकिस्तान से हैं, इंडिया से, बांग्लादेश से या श्रीलंकन है, इवन के बहुत सारे अरेबिक कंट्रीज़ हैं उसके लोग भी यहाँ पे मौजूद हैं, अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं उनके लोग। आपको हर किस्म का यहाँ पे इंसान मिलेगा, यानी कि हर किस्म का मुराद ये नहीं कि ਖਜੂਰਾਂ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੁਖ਼ਤਲਿਫ਼ ਕਿਸਮਾਂ ਦੀਆਂ ਨੇ, मकसद है कि हर नेशनैलिटी का, हर रंग का, हर मुल्क का बंदा यहाँ पे आपको मिलेगा। बड़ा पुरअमन मुल्क है। फ्रांस की अगर बात की जाए तो पेरिस में थोड़ी सी जो है ना वो रश ज़्यादा है, दुनिया ज़्यादा है और वहाँ पर मोबाइल स्नैचिंग के वाक़यात अक्सर होते रहते हैं। जैसा कि मैंने पहले कहा कि यहाँ थोड़ा सा आपको मोहतात होना पड़ेगा, लोग कुछ मोबाइल खींच के भाग भी जाते हैं, ठीक है ना। खैर बात कर रहे थे फ्रांस की, तो फ्रांस में जो लैंग्वेज है फ्रेंच लैंग्वेज, ऑफ कोर्स यहाँ पे बहुत कम लोग इंग्लिश बोलते हैं, ना होने के बराबर। फ्रेंच जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने सीख के आनी है, नहीं भी तो यहाँ आकर जैसे भी हो आपने सीखनी है, अदरवाइज़ आपकी जॉब्स का भी मसला हो सकता है और आपको जो है ना वो यहाँ पर प्रॉब्लम ही आएगी ना जब आप गूंगे बहरों की तरह यहाँ पे बात करेंगे, कहीं कोई चीज़ खरीदनी है नहीं खरीद सकते। एनीवेज खूबसूरत मंजर साथ देखें, वाह जी वाह। ये मेरा फेवरेट ब्रिज था क्योंकि इसके ऊपर ये ड्रैगन बने हुए हैं चारों तरफ, और इसके नीचे से जब ये शिप गुजरा था तो मैंने आ, मुझे बहुत अच्छा लगा था क्योंकि इसके चारों तरफ जो इमारतें हैं ना उन पे भी जो है ना वो गोल्डन कलर के जो ड्रैगन है और बड़े खूबसूरती के साथ सजाए गए हैं, वो भी आपको दिखाता हूँ। खैर ये देखें तमाम टूरिस्ट जो है ना यहाँ पे आए, वो इस ब्रिज की वीडियोस बना रहे हैं, तस्वीरें बना रहे हैं। ये देखें, वाह जी वाह, ये देखें दूसरी तरफ भी वही ड्रैगन्स बने हुए हैं और इसके साथ साथ अगर आप देखें तो वो साइडों के ऊपर पिलर्स हैं और उनके ऊपर भी जो है ना वो बहुत खूबसूरती से ये जो ड्रैगन है ये बनाए गए हैं। अच्छा, तो बहुत सारे लोग हैं जो फ्रांस में मौजूद हैं जिनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं। अच्छा, एक चीज़ मैं ये क्लियर कर दूं कि जो पुर्तगाल है ना वो डॉक्यूमेंट्स देता है। आ, मैं बहुत सारे लोगों को जानता हूँ जो फ्रांस में, इटली में या जर्मनी में है, लेकिन उन्होंने केसेस अप्लाई किए हुए हैं पुर्तगाल में, वहाँ पर फाइल लॉक किया और हर महीने वो अपने मुल्कों में बैठ के, यानी कि जर्मनी, फ्रांस, इटली वगैरह में बैठ कर टैक्स देते हैं। वहाँ एक बंदा नॉमिनेट कर देते हैं, उससे कॉन्ट्रैक्ट खरीद लेते हैं कि जी मैं, दूसरे लफ्ज़ों में आप ये कहें कि वो किसी बंदे को पैसे दे के ना तो उससे जॉब कॉन्ट्रैक्ट खरीद लेते हैं कि जी पता चले कि जी मैं आपके पास जॉब कर रहा हूँ, आपने मुझे सैलरी नहीं देनी बल्कि मैंने आपको पैसे देने हैं, तो आप मेरे इमिग्रेशन ऑफिस में हर जो फाइनेंस डिपार्टमेंट है उनका टैक्स डिपार्टमेंट जो है जिसको हम कहते हैं एफ बी आर पाकिस्तान में, तो उनको देने हैं हर महीने ताकि पता चले कि ये बंदा मेरे पास जॉब कर रहा है। और जब फिंगरप्रिंट्स आएंगे तो फिर उसको कॉल आ जाती है, फिर वो जहाँ भी होता है इटली, जर्मनी, तो वो वापस फिर पुर्तगाल पहुँच जाता है। खैर ये तो हो गई थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन इस पीस की। ये देखें जनाब, बहुत सारे ब्रिज आते हैं। ये दरिया जो है ना ये बहुत कदीमी है और तमाम अहम इमारतें जो फ्रांस की हैं, पेरिस की हैं, सरकारी हों या निजी हों, वो सारी इसी दरिया के किनारे हैं। और आईफल टावर ऑफ कोर्स वो भी इसी दरिया के किनारे है। ये वो ड्रैगन जिनकी मैं बात कर रहा था, वो जो पहले ब्रिज गुजरा ना, ये उसके साथ पे है, ठीक है। अच्छा दोस्तों, एक चीज़ ये है कि यहाँ पर जो हमारे पाकिस्तानी हैं ना ज़्यादातर वो करते हैं रंग का काम, यानी कि जो घर होते हैं ना उनमें सफ़ेदी करते हैं, डिस्टेंपर करते हैं। ये बहुत ज़्यादा काम है जो हमारे पाकिस्तानी, इंडियन और अरब अरब कंट्री से जो लोग आते हैं वो करते हैं। इसके साथ साथ बिल्डिंग का जितना काम है वो करते हैं। मेरे ख्याल में अगर आप पाकिस्तान से कोई हुनर सीख के आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, मतलब रंग का काम कम से कम सीख के आएंगे ना तो ये होगा कि आपको जो तीस पैंतीस यूरो यहाँ स्टार्ट में मिलते हैं ना, वो हो सकता है आपको ज़्यादा मिले। यहाँ पर एक बंदा जो है ना वो स्टार्ट में अगर रंग का काम करता है या सोल का काम करता है या बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन वाली साइड पे जाता है तो उसको तीस से पैंतीस यूरो एक दिन के वो देते हैं, ताकि वही आप अभी काम सीख रहे हैं, तो जब काम सीख लें फिर आपके सत्तर यूरो अस्सी यूरो जो है ना वो भी हो जाते हैं। और आम जिनको काम आता है ना सत्तर अस्सी यूरो एक दिन के वो लेते हैं और तकरीबन पच्चीस छब्बीस दिन जो है ना काम लोगों को मिल जाता है। तो इसका मतलब है कि अगर दो हज़ार यूरो वो बना लेते हैं तो दो हज़ार यूरो का पाकिस्तान का जो है ना तकरीबन साढ़े छः सात लाख रुपया बन जाता है। मोटा मोटा हिसाब ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਵਾਂ, इसमें अभी ख़र्चा नहीं निकाला, जो ख़र्चा होता है यानी कि तकरीबन तीन सौ यूरो महीने के जो है ना उन्होंने निकालने होते हैं अपनी ग्रॉसरी के और जहाँ वो रहते हैं वो उसके में। इसके अलावा आपको अगर गाड़ी है तो उसका तेल शेल और उसकी मेंटेनेंस भी चाहिए, अगर ट्रेन है तो उसकी कार्ड भी चाहिए। यहाँ पे ट्रेन का एक कार्ड मिलता है, आप उसमें जो है ना पूरे महीने के लिए पैसे डलवा लेते हैं, यानी कि फॉर एग्जांपल पचास यूरो डलवा लेते हैं, पूरा महीना आप अनलिमिटेड राइड्स कर सकते हैं उस पर, ठीक है जी। ਉਹ ਬੜੀ ਤੇਜ਼ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਚੰਗੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਖਿੱਚ ਕੇ ਰੱਖੀ ਹੈ ਬਈ ਆਹ ਸ਼ਿਪ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਸਾਡੀ ਹੌਲੀ ਜੇ ਤੇ ਆਹ ਬੜੀ ਤੇਜ਼ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਲੰਘ ਗਈ ਕੋਲੋਂ ਦੀ। क्या बात है।
खैर, अच्छा, बहुत सारे लोग क्वेश्चन करते हैं कि वीज़ा जो है ना वो थोड़ा मुश्किल है मिलना। भाई वीज़ा किसी भी मुल्क का आसान नहीं होता, ठीक है ना। उसके लिए रिक्वायरमेंट्स पूरी करनी होती हैं। अगर आप रिक्वायरमेंट पूरी कर लेते हैं तो फिर वीज़ा लगने के चांसेस होते हैं, गारंटी फिर भी नहीं होती। अगर आपको कोई कहता है कि जी मैं सौ फीसद आपको डन बेस पे वीज़ा लगवा के देता हूँ अमेरिका, कनाडा, Europe, Australia, तो गलत है, रॉन्ग नंबर है वो, उसके शिकंजे में मत आइएगा। वो पता क्या उनका चक्कर क्या होता है, वो सबसे पहले आपसे आपको बड़े सुहाने ख्वाब दिखाएंगे कि जी आप जाते ही जो है ना दस लाख कमाना शुरू कर दोगे आप ऐसे वो, वो भाई वो तो उस वक्त कमाएंगे जब वहाँ जाके सेटल होंगे। वो कहेंगे जनाब आप हमें पाँच लाख रुपए पहले दे दो, बाकी आपका वीज़ा लगेगा तो उस उस वक्त दे देना। अब पाँच लाख लोग दे देते हैं कि यार पचास लाख जो है ना वो बाद में दे देंगे, ये चालीस लाख बाद में दे देंगे, सिर्फ पाँच लाख ही है ना दे देते हैं। उसमें ये होता है कि वीज़ा लगे ना लगे, बज़ाहिर तो वो एजेंट आपको गारंटी दे रहा होता है डन बेस पे, लेकिन डन बेस पे नहीं होता। जब वीज़ा नहीं लगता वो कहता है जी वो पचास पाँच लाख जो था ना उसमें से तीन लाख रुपया जो मेरी फीस थी वो मैंने ले लिया, ये दो लाख आप वापस ले लो। अब क्या हो गया कि उसने डन बेस पे करके गाहक फसा लिया तो उस तो बाद अपना तीन लाख साइड से रखा, दो लाख वापस किया, चंगा भी बन गया कि देखो जी मैंने आपके पैसे वापस कर दिए थे, आपका वीज़ा नहीं लगा तो देखो मैंने सिर्फ अपनी फ़ीस ही रखी है, आपके मैंने ईमानदारी के साथ वापस कर दिए हैं। ईमानदारी ना तो की रखी है कुकू, यानी कि पहले आपको पता था कि ये वीज़ा नहीं लगेगा क्योंकि डन बेस तो हो ही नहीं सकता। डन बेस वीज़ा उस वक्त होता है अगर जो वीज़ा लगाने वाला ऑफिसर बैठा ना वो आपको गारंटी दे के भाएं तुम पासपोर्ट कर लो तो मैं ला दियांगा मोहर। इसके अलावा डन बेस का कोई चक्कर नहीं है, सब झूठ फ्रॉड है, ठीक है ना। मैं इसलिए वीडियोस बनाता हूँ और आपकी जो है ना इन्फॉर्मेशन में इजाफा करने की कोशिश करता हूँ, जो जिनको भूत सवार है बाहर आने का और वो अपने माँ बाप की जमा पूंजी मिनटों में एजेंटों के हाथों गवा देते हैं, ठीक है ना जी। ये देखिए आप मंजर देखें, छोड़े सब बातों को, क्या बात है। आप भी यहाँ आ सकते हैं, मेरी वीडियोस देखा करें, उसमें बड़ी काम की चीज़ें होती हैं, उसमें आपको वो चीज़ें बताई जाती हैं जिससे आपका वक्त और पैसा ज़ाया ना हो और आप सुहाने ख्वाब के लिए किसी भी अच्छे मुल्क में जा सकते हैं। मैं कोई ट्रैवल एजेंट नहीं हूँ, ना ही मैं आपसे कहूँगा जी अगर आपने मेरी खिदमत लेनी है तो मुझे पैसे दें या ऐसा कुछ नहीं है। मैं आपकी कोई खिदमत नहीं कर सकता, कोई आपकी हेल्प नहीं कर सकता। You have to do by yourself in the computer. आप आप ही जो है ना खुद ही कुछ करेंगे, ठीक है। आ देखो जी Napoleon Bonaparte the bridge, N लिखा है ऊपर, क्या बात है। अच्छा एक घंटे में वैसे आपस की बात है, हमने बड़ा इंजॉय किया था। अगर कोई दोस्त यूरोप में है और उसके बाद वो फ्रांस आते हैं और फ्रांस आने के बाद वो पेरिस भी जाते हैं, तो यार तेरह यूरो की टिकट है जी इस शिप ਦੀ, तेरह यूरो, तेरह यूरो का टिकट लेके इस पर बैठ जाए, एक घंटे में मज़ा आ जाएगा आपको। अच्छा अभी तक के लिए इतना ही। एक नई और मेरी बड़ी ज़बरदस्त वीडियो इसके बाद आएगी, वो भी आप देखिएगा, आपकी इन्फॉर्मेशन में इजाफा होगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी, कोई सवाल है तो वो भी लिख दीजिएगा, मैं उसका भी जवाब दूंगा। अल्लाह हाफिज़।